हेलो एवरीवन, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल पर। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी और बहुत ही आसान फटाफट बनने वाली मोदक रेसिपी। तो फ्रेंड्स, मेरा नाम है गौरी, आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें चाहिए यहाँ पर चॉकलेटी बिस्किट। तो यहाँ पर ये मैंने चॉकलेटी बिस्किट ली है। आप इस तरह की कोई भी कंपनी की चॉकलेटी बिस्किट ले सकते हैं। अब इसके बाद हम लेंगे मिक्सी का जार। तो यहाँ पर ये मैंने मिक्सी का जार लिया है। अब सारी बिस्किट हम इसमें तोड़ तोड़ के डाल देंगे। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, जो हमारी क्रीम है यह भी चॉकलेटी है। तो इस तरह की आपको बिस्किट लेनी है और जो ये क्रीम है ये आपको बिल्कुल भी इसमें से नहीं निकालनी है, हम ये साथ में ही ग्राइंडर करेंगे। तो क्रीम हमारे जो मावा होता है उसका काम करेगी, तो इसे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अब हम इसको ग्राइंडर कर लेंगे, इसमें कुछ नहीं डालना है, सूखे ही ग्राइंडर करने हैं। तो यहाँ पर मैंने ग्राइंडर कर लिए हैं, आप देख सकते हैं। अब हम इस बोल में निकाल लेंगे, ये देखिए। और इसके बाद हमने लिया है यहाँ पर, हमने ली है यहाँ पर थोड़ी सी चीनी, ये पिसी हुई चीनी है। तो इसमें मैं एक चम्मच डाल रही हूँ क्योंकि बिस्किट ऑलरेडी मीठे होते हैं, पहले से इसमें काफ़ी शुगर होता है, लेकिन फिर भी हम थोड़ी सी चीनी इसमें ऐड कर रहे हैं। इसके बाद मैंने लिया है यहाँ पर थोड़ा गुनगुना दूध, ये मैंने पहले गर्म कर लिया था, उसके बाद मैंने ये हल्का गुनगुना होने तक ठंडा किया है। अब हम दूध डाल के और इस बैटर को बना के तैयार करेंगे। तो यहाँ पर आपको थोड़ा-थोड़ा दूध डालना है, जितनी ज़रूरत है उतना डालें, एक साथ में ना डालें, नहीं तो आपका बैटर ये ज़्यादा गीला हो जाएगा। तो इस तरह से हमको ना ज़्यादा गीला रखना है और ना ज़्यादा टाइट रखना है। अब देखिए हमारा थोड़ा सा दूध इसमें लगा है, आप देख सकते हैं थोड़े से दूध में ये बनके तैयार हो गया है। इसके बाद हम लेंगे एक प्लेट और यहाँ पर मैंने लिए हैं काजू, जिनको मैंने छोटा-छोटा काट लिया है, क्योंकि हम चॉकलेटी मोदक बना रहे हैं तो इसमें हमें वाइट वाइट काजू हम डालेंगे तो बहुत ही अच्छे दिखेंगे और टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आएगा। तो अब यहाँ पर लिया है मैंने एक सांचा। अगर आपके पास सांचा नहीं है तो आप वैसे भी बना सकते हैं, आप कपड़े से भी ये बना सकते हैं। अगर आपको कपड़े से बनाना नहीं आते हैं तो आप कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएँ, मैं आपको कपड़े से एक बहुत ही आसान तरीके से मोदक बनाना बता दूँगी। तो यहाँ पर हम बीच में भी थोड़े से ये ऐड करेंगे काजू और फिर से हम अपने बैटर को इसमें भर देंगे। तो यहाँ पर अच्छे से हमको ये बैटर इसमें भर लेना है सांचे में, ये देखिए।
तो इस रेसिपी को बनाने के लिए ना आपको दूध की ज़रूरत है, ना मलाई की ज़रूरत है, ना मिल्क पाउडर की ज़रूरत है, ना मावा की ज़रूरत है और ना ही इसमें आपको गैस चलानी पड़ती है। ये रेसिपी बहुत ही फटाफट बन जाती है और खाने में जो इसका टेस्ट है, अगर आपने एक बार किसी को ये बना के खिला दिया प्रसादी में तो आपसे घर पे पूछने आएंगे कि आपने कैसे बनाए और किस चीज़ के बनाए। तो ये देखिए हमने एक बना के तैयार कर लिया है। अब इसी तरह से हम और भी बना लेंगे। भाई हमारे घर में तो ये रेसिपी सबको इतनी पसंद आती है कि बस पूछो मत। मैं यही इसी तरीके से मैं ज़्यादातर ये रेसिपी बनाती हूँ और सबको बहुत ही पसंद आती है। उम्मीद है आपको भी ये रेसिपी पसंद आएगी। आप एक बार ट्राई करें और फिर मुझे बताएं कि आपकी रेसिपी कैसी बनी है और अपने आपके परिवार को कैसी पसंद आई है वो। तो यहाँ पर हम इसी तरह से सारे मोदक बना के रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए हमने सारे मोदक बना के रेडी कर लिए हैं। आपने देखा कितनी जल्दी ये रेसिपी बन जाती है और आप एक बार बनाकर खा के देखें, इसका जो टेस्ट है मतलब इतना अच्छा है कि आप पूछो मत, सब आपकी तारीफ़ करेंगे कि आपने ये रेसिपी कैसे बनाई है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।